नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth Saga. दोस्तों, जिस स्टॉक के बारे में हम लोग बातचीत करने वाले हैं उसके फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स बहुत ब्राइट हैं, कंपनी भी बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन उसके बावजूद भी आज स्टॉक करीब 10% के आसपास गिरा। अगर हम लोग बात करें रिटेल इन्वेस्टर्स की तो रिटेल इन्वेस्टर्स तकरीबन 27% से भी ज़्यादा निवेशित हैं। तो ऑफकोर्स आप लोग परेशान भी होंगे कि ये स्टॉक क्यों गिरा। सब कुछ देखेंगे, फंडामेंटल समझेंगे, टेक्निकल्स भी समझेंगे और ये भी समझेंगे कि क्या ये समय इस स्टॉक में फ्रेश इन्वेस्टमेंट करने का आ गया है। वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों, जैसा कि आप लोग व्यू फॉइल पे देख पा रहे हैं कि जो प्रमोटर्स की प्लेजिंग है इस शेयर में एब्सोल्युटली निल है, मतलब स्टॉक में कोई भी प्रमोटर की होल्डिंग प्लेज नहीं है। अगर बात करें एफ I Is की, डी I Is की, तो एफ I Is के अप्रॉक्सीमेटली 14% की होल्डिंग्स है और डी I Is ने 1/5 ऑफ शेयर्स अपने पास होल्ड कर रखे हैं। अगर हम लोग स्ट्रॉन्ग हैंड्स, स्ट्रॉन्ग हैंड्स के बारे में बातचीत करें तो promoters plus D I I plus F I I अगर आप मिला दें तो तकरीबन 70% से ज्यादा की होल्डिंग स्ट्रॉन्ग हैंड्स में है, जो कि एक पॉजिटिव साइन है। और पॉजिटिव साइन और भी कई सारे हैं। पहली चीज, इस कंपनी का debt to equity ratio is almost nil, negligible, कोई भी कंपनी के ऊपर डेट नहीं है। बात करें प्रॉफिट्स मार्जिन की तो बहुत जबरदस्त प्रॉफिट मार्जिन के साथ कंपनी काम करती है। अगर हम लोग बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन तो operating profit margin is 25% plus, जो कि एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है। नेट प्रॉफिट मार्जिन के बारे में बात करें तो 14% आसपास निकल करके आता है, मतलब सारे खर्चे निकालने के बावजूद भी 15% कंपनी बचा पा रही है as a profit margin, which is a very very positive news. लेकिन एज एन इन्वेस्टर हमारे लिए एक स्टॉक को होल्ड करना तभी पॉजिटिव है जब वो कंपनी हमें कुछ कुछ दे पा रही है in the form of dividend. अगर हम लोग इस कंपनी की डिविडेंड पॉलिसी के बारे में बातचीत करें तो stock has been giving consistent dividend year on year, 2020, 19, 18, 17। तो दोस्तों हर साल कंपनी ने डिविडेंड दिया और respectively good dividend you know policy is there with the company. तो ओवरऑल एक फंडामेंटली देखा जाए स्टॉक काफी स्ट्रांग दिखाई पड़ रहा है, लेकिन अभी और भी पर्सपेक्टिव है, उनको भी समझते हैं। और जो सबसे बड़ा और इंपॉर्टेंट पर्सपेक्टिव है वो है कंपनी की ईयर ऑन ईयर प्रॉफिटेबिलिटी कैसी रही है, क्योंकि ultimately stock price is direct related, directly related rather function of the profits which company make. अगर कंपनी के हम लोग रेवेन्यू और प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बातचीत करें तो दोस्तों हमें दिखाई पड़ता है कि the stock has been performing very well apart from 2021 of course. लेकिन अगर हम लोग बात करें कंपनी के प्रीवियस, प्रीवियस ईयर परफॉर्मेंस की तो revenue has been going up, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी में कहीं कहीं पर थोड़ा अप्स डाउन दिखाई पड़ते हैं, which is not a very positive sign. लेकिन उसके बावजूद भी company has been giving you know respectively okay performance in previous years. लेकिन आगे आने वाले जो पर्सपेक्टिव हैं कंपनी के वो बहुत ही एग्रेसिव और ब्राइट हैं, उसके पीछे न्यूज क्या है वो भी समझते हैं।
न्यूज़ समझने से पहले क्विकली एक बार नजर डाल लेते हैं दोस्तों, हम लोग किस स्टॉक के बारे में बातचीत कर रहे हैं। हम लोग टाटा केमिकल के बारे में बातचीत कर रहे हैं और अभी अभी इसके रिसेंटली रिजल्ट्स आए हैं। रिजल्ट्स में 85% का डिक्लाइन आया है प्रॉफिट में, जो किया है 29 crore. Consolidated profit after tax for the company stood at 198 crore for the corresponding previous the last year. मतलब पिछले साल 198 करोड़ से गिर के अब की साल आया 29 करोड़। अब की बार मतलब इस क्वार्टर में जो रिजल्ट्स आए हैं उसमें प्रॉफिटेबिलिटी 29 करोड़ आई है as compare to previous year. तो दोस्तों ये वो रीजन है जिसके कारण मार्केट ने इसको आज पनिश किया है। और जैसा कि मैंने अभी आपको पिछले कुछ सालों का परफॉर्मेंस भी दिखाया था कि कंपनी के रेवेन्यू तो ऊपर जाते हैं लेकिन उसकी प्रॉफिटेबिलिटी में बहुत शानदार आपको जंप और बाउंस और डिप दिखाई पड़ती रहती है on year on year basis. So देखा जाए तो ये चीज़ अच्छी नहीं है। अगर हम लोग कंपनी के अगर पिछले कुछ क्वार्टर्स के परफॉर्मेंस को इवैल्यूएट करें तो हमें पता चलेगा कि कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में नजर डालते हैं तो कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी 149, 117, 108, 135, 115, मतलब ना ही ये ऊपर जा रही है, या तो ऊपर ही दिखाई पड़ रही हो कि हाँ भाई इंप्रूवमेंट ही दिखाई पड़ रहा है, या तो नीचे गिर रही हो तो हम सोचे कि खराब है स्टॉक। तो स्टॉक में ड्विंडलिंग रहता है, प्रॉफिट का जो मार्जिन है, जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो ड्विंडलिंग रहती है, जिसके चलते you know because of it being a chemical sector stock और केमिकल सेक्टर्स के जो स्टॉक हैं उनके केमिकल की जो डिमांड है वो अप डाउन होती रहती है। और ऑफ कोर्स अगर मार्केट में सप्लाई ज़्यादा हो जाती है, डिमांड कम होती है, डिमांड ज़्यादा हो जाती है, सप्लाई कम हो जाती है, तो उससे उनके प्रॉफिट के मार्जिन पे डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ता है। अब कंपनी को लेकर के आपको एग्रेसिव होना क्यों चाहिए? क्योंकि कंपनी के जो ब्रांड्स हैं या कंपनी जो बनाती है उस पर अगर आप फोकस करें तो ये थर्ड लार्जेस्ट सोडा ऐश बनाने वाली कंपनी है। इसके अलावा ऐसा माना जा रहा है कि जब Li-Ion Battery का मैन्युफैक्चरिंग शुरू होगा तो company plays a major role in manufacturing, in is going to play a major role in lithium ion battery manufacturing. ऐसी बातचीत चल रही है, ऐसा कंपनी के प्लान्स इन पाइपलाइन में दिखाई पड़ रहे हैं, बातचीत चल रही है। लेकिन आज अनफॉर्चुनेटली जब कंपनी के रिजल्ट्स आए तो जब कमेंट्री हो रही थी उनके मैनेजमेंट की, तो उस पर उन्होंने कुछ डाउट दिखाया। डाउट दिखाया मतलब उन्होंने कहा कि ऑल्दो Li-Ion Battery को लेकर के वो एग्रेसिव हैं, as you can see on the view file as well, lithium ion की बैटरी को लेकर के वो एग्रेसिव हैं, इलेक्ट्रिकल व्हीकल स्टोरी को लेकर के वो एग्रेसिव हैं, लेकिन फिलहाल अभी इस पे कोई ज़्यादा खास कंसिडरेशन या फिर एक्शन शुरू नहीं हुआ है। दोस्तों ये चीज़ मार्केट को पसंद नहीं आई और मार्केट ने उसको ज़बरदस्त तरीके से पीटा, इस कदर कि स्टॉक 10% के आसपास इंट्राडे पे गिर गया और गिरा भी इस कदर कि वो ऑलमोस्ट डे लो पर क्लोज हुआ है। अब दोस्तों क्वेश्चन ये आता है, क्या ये स्टॉक ऊपर उठेगा कि यहां से नीचे ही गिरता चला जाएगा? अब ये हम लोग चार्ट पे देखने की कोशिश करेंगे कि कहां पर सपोर्ट आ रहा है। फिलहाल दोस्तों एक दो चीजें और बात कर लेते हैं। पहले तो स्टॉक के फंडामेंटल वैल्यूएशन की। तो अगर इंडस्ट्री का price to earning ratio is 3.55 और स्टॉक अभी भी आपको एक रीजनेबल वैल्यूएशन पे मिल रहा है, मतलब अगर आप कहें 708 पे स्टॉक सर महंगा है क्या, तो ये स्टॉक अभी भी महंगा नहीं है as compare to its industry peers.
और दोस्तों जैसे कि मैंने अभी आपको डिविडेंड पॉलिसी के बारे में बताया था, कंपनी की dividend policy has been very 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 nice as far as the company's regular dividend pay out is concern. इसके अलावा अगर क्वांटम ऑफ डिविडेंड के बारे में बात करें तो 1.55% की डिविडेंड यील्ड है, जो कि मेरे हिसाब से एक बेहतरीन डिविडेंड यील्ड है फॉर लॉन्ग टर्म। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम वाली बात यह है कि स्टॉक एक साल में तकरीबन 152% जंप कर चुका है। मतलब stock has given you, if you have invested 1 lakh rupees a year back, the stock has made 1 lakh to 2,52,000 rupees within a span of 1 year. लेकिन दोस्तों टाटा केमिकल ही नहीं, इस पूरे के पूरे सेक्टर ने मल्टी बैगर रिटर्न दिए। तो ऐसे में अगर हम ये कहते हैं टाटा केमिकल बहुत ज़्यादा रनअप कर गया है, तो टाटा केमिकल के अलावा भी ये सेक्टर भी बहुत रनअप कर चुका है। तो मेरे हिसाब से स्टॉक एक रीजनेबली प्राइस्ड वैल्यूएशन पे है। लेकिन जो सबसे बड़ा रीजन था स्टॉक को भागने का कि ये कंपनी लिथियम आयन बैटरी में फोरे करने वाली है और इस पे इन्होंने डाउट दिखाया है, चूंकि you know they the plan the the you know plans are still in pipeline, तो प्लान्स को पाइपलाइन होने के नाते मार्केट वाज एक्सपेक्टिंग कि कुछ बेहतर प्लान कंपनी रिवील करेगी, नो उसको डिस्क्लोज करेगी, लेकिन रिवील करने के बजाय उन्होंने उस पर कुछ कंफ्यूजन क्रिएट किया और उन्होंने कहा it is still under consideration, जिसके चलते मार्केट ने स्टॉक को अच्छे से पनिश किया। और दोस्तों अगर आप देखें इसके पिछले तीन साल का परफॉर्मेंस, तो stock has been performing almost flat in previous two two and half years. लेकिन ये रिसेंटली जो रनअप आया है, रैली आई है, वो सिर्फ Li-Ion Battery की मैन्युफैक्चरिंग के कारण आया है। और दोस्तों अगर इसमें कंपनी इस फ्रंट पे अच्छा परफॉर्म नहीं करती है तो स्टॉक में आपको आने वाले समय में अच्छी गिरावट भी दिखाई पड़ सकती है। सो अगर आप लोग इस स्टॉक में निवेशित हैं तो ये चीज़ें आपको जानना बहुत ज़रूरी है। अब दोस्तों आज मेरे पास काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे थे कि सर टाटा केमिकल के स्टॉक को क्या हम लोग इस समय खरीद सकते हैं, क्या ये इस समय बाय किया जा सकता है, क्या ये वैल्यू बाय है। तो दोस्तों अगर हम लोग इसके चार्ट को देखें तो स्टॉक अपने एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन 700 के आसपास खड़ा हुआ है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर ये स्टॉक अपने प्राइस के कारण या फिर ओवर वैल्यूएशन के कारण या फिर प्रॉफिट बुकिंग के कारण नहीं गिरा है। यहाँ पर जिस फंडामेंटल रीजन के कारण स्टॉक गिरा है वो मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर दिया है। और अच्छे खासे वॉल्यूम में बड़ी क्वांटिटी में इसमें सेल ऑफ हुआ है। तो ऐसा लग रहा है कि अगर बाई चांस इसने 700 तो आज you know almost day लो पर क्लोज क्लोज हुआ है, अगर बाई चांस इसने 700 के लेवल्स को ब्रेक कर दिया, ब्रीच कर दिया, तो ये स्टॉक 650 के नीचे जाता हुआ दिखाई पड़ेगा। एंड ऑफ कोर्स उसके बाद जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नजर आता है वो है 580, 585। तो दोस्तों ये वो लेवल्स हैं जहां पर एक फ्रेश जीटीटी ऑर्डर आप लगा सकते हैं। 650, 655, 580, 585, ये वो जीटीटी ऑर्डर्स हैं जहां पर बाई चांस you know अगर स्टॉक गिरता है तो एक वैल्यू बाय भी होगी। प्लस ऐसा नहीं है कि कंपनी ने ये मना कर दिया है कि Li-Ion Battery पे वो काम ही नहीं कर रहे हैं, it's the company has not said so. लेकिन जो चीज़ इंपॉर्टेंट है, जो कि आपने आपके लिए जानना जरूरी है कि market has taken this stock on its lap, in its lap. क्यों? Because of its lithium ion battery, क्योंकि future is going to be electrical vehicles और ये कंपनी एक प्रबल दावेदार होगी। लेकिन कंपनी ने इसको you know अंडर, अंडर कंसिडरेशन बोल करके इन्वेस्टर्स को हर्ट किया है, जिसके कारण इन्वेस्टर्स ने इससे अपने पैसे को निकाल लिया है। और एक और डेटा जो कि आपको ऑब्जर्व करना चाहिए वो है आज का डिलीवरी परसेंटेज। तो दोस्तों आज के डिलीवरी के बारे में बात करें तो मात्र 19% की डिलीवरी हुई है, which is far less than my parameter which is 25%। तो 25% के नीचे की डिलीवरी को कम माना जाता है दोस्तों मेरी नज़रों में एटलीस्ट। तो 25% के नीचे की डिलीवरी हो रही है, it means the people are not taking this stock back to their demat account, मतलब वो लोग स्टॉक को ट्रेड कर रहे हैं और इसमें हो सकता है आगे आने वाले समय में थोड़ी वीकनेस और दिखाई पड़े। ऐसे में दोस्तों मेरा कहना यह है कि इसमें थोड़ा सा आप कॉशियस रहें, ज़्यादा, ज़्यादा एग्रेसिवली इसको बाय करने की कोशिश मत करें। जो इंपॉर्टेंट लेवल है जहां पर आप इसको एक्यूमुलेट कर सकते हैं वो मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर दिए हैं। But yes, be cautious, be careful, news को पढ़ते रहें। सिर्फ इस, इस धुन में कि you know market में और मीडिया में ये बातें चल रही हैं कि lithium ion, you know lithium ion बनाएगी कंपनी, लेकिन लिथियम आयन के जब तक प्लान्स और पर्सपेक्टिव्स एब्सोल्युटली क्लियर नहीं हैं, इस स्टॉक में आपको थोड़ा सा विजिल रहना चाहिए। Thank you so much for giving precious time. I hope इसने आपके होराइजन, होराइजन को वाइड किया होगा। कुछ क्वेश्चंस रह गए हैं तो please do let me know in the comment section. Thank you so much for giving precious time. I hope you learn something new. Bye bye for now.